नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो निर्मान प्रशिक्षन श्रंखला के माध्यम से हम ये सीखेंगे और जानेंगे कि अपने किरदार और विशय को फ्रेम में रखते हुए एक अच्छे शॉट को बनाने के लिए हमें किन-किन चीज़ों और बातों का ध्यान रखना होता है साथ ही साथ इस वीडियो में इस्तेमाल किये गए उदाहरन हमें एक अच्छा शॉट बनाने में मदद करेंगे सर के उपर परियाप्त मात्रा में जगय कोई भी शॉट लेते हुए हमें ये ध्यान रखना होता है कि फ्रेम में विशय और किरदार के सर के उपर परियाप्त मात्रा में जगय हो अगर ऐसा नहीं होगा तो शॉट खराब दिखेगा की सोधन करने से उसका जाड़ मजगूत होता है उसमें कि टानू नहीं लगता है कोई नहीं लगता है किरदार के देखने वाली तरफ परियाप्त मात्रा में जगह कोई भी शौट लेते हुए हमें ये ध्यान रखना होता है कि किरदार या विशय जिस तरफ देख रहा हो उस तरफ परियाप्त मात्रा में जगह देनी चाहिए अगर करदार सीधा कैमरा में नहीं देख रहा है या फ्रेम से बाहर देख रहा है तो जिस तरफ वो देख रहा है उस तरफ परियाप्त मात्रा में जगह दें निमास्तर के परियोग करें से फसल भी अच्छा होई और पाउधा भी स्वस्त रहत किरदार या विशय के चलने वाली तरफ परियाप्त मात्रा में जगह जब भी हमारा किरदार या विशय चल रहा होता है तो जिस तरफ वो चल रहा होता है हमें उस तरफ परियाप्त मात्रा में जगह देनी चाहिए एक तिहाई वाला नियम हमेशा शौट लेते हुए हमें अपने किरदार या विशय को फ्रेम के एक तिहाई वाले हिस्से में रखना चाहिए जैसे इस समय मैं हूँ ऐसा करने से हम अपने शौट को और ज़्यादा सुन्दर और दर्शनिये बना सकते हैं एक तिहाई वाले नियम का पालन करने से हम अपने किरदार को फ्रेम के बीच में ना रखते हुए भी सुन्दर दिखा सकते हैं जीव का में जुले से लोग गड़ी लोग लेहे ता लोग कोमरेट मीले है तो लोग हमसलों कमाये तो खायों लेला खादूर उपया माना सुझ जामा कैला अब आर लेवे सो सुधे भरते भरते आदमी तबाही भी लेहे भीका जाए गड़ी लोग हम उनका खाता बैंक में खुल वाए फिर खाता बैंक में जब खुला उनका तो फिर संस्ता दोवारा जीव का दोवारा उन्हें पचास हजार का ICF लॉन दिया गया बैक ग्राउंड पर ध्यान देते हुए शौट लें जब कभी भी शौट लें तो ये ध्यान रखें कि आपके किरदार या विशय के पीछे क्या है याद रखें आपके किरदार या विशय के पीछे कोई ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए जिससे दर्शकों का ध्यान बटे और उनका ध्यान हमारे विशय या किरदार से हट जाए एक अच्छा बैक ग्राउंड होने से शौट और अच्छा हो जाता है देखिए दीदी बीज को सोधन करके इसलिए लगाना चाहिए कि उसका जड़ मजबूत हो और फसल अच्छा हो तो आपने इस वीडियो में देखा और सीखा कि एक अच्छा शौट लेते हुए किन-किन बातों और चीजों का ध्यान रखना चाहिए इस वीडियो में दिये गए उदाहरन आपको समझाने के लिए हैं फिल्म बनाते हुए वीडियो में सिखाई गई बातों का ध्यान रखें याद रखिए एक अच्छा शौट आपके वीडियो को आपकी कहानी को ज्यादा सुन्दर और दर्शनिये बनाता है नमस्कार ट्रे कर से घजरेजर बनाता है झाल झाल